राजनन्द गाउं में कोरोना काल के दौरान सिख्षा विवाग ने करोडों के किचन डिवाइस की खरीदी की और कई प्राइमरी और मिडिल स्कूल को बाढ़ दिये अब बर्तनों की गुरुवत्ता और वजन को लेकर सिख्षा विवाग पूरी तरह ब्रश्टाचार के मामले में घिर्ता न जरा रहा है गोरोना काल में जहां पूरे स्कूल बंद पड़े थे वहीं सिख्षा विवाग द्वारा एक करोड़ अठटा लाच के किचन डिवाइस बर्तन की खरीदी महा समुद्र के एक बर्तन फैक्टरी से की गई इन बर्तनों को जिले के 1211 प्राइमरी और मिडिल स्कूलों को दिया गया जहां बच्चों के लिए बध्ध्यान भोजन बनाया जाता है एक स्कूल में कुल चार बर्तन दिये गए और एक कुकर साथ लीजर का लोकल मिड दिया गया बरतनों का वजन एक स्कूल के दियानुसार 12-15 किलो तक ही जाता है जबकि खुले बाजार में स्कील की कीमत 200 रुपए किलो बताई जा रही है बाजार की माने तो एक स्कूल में केवल 37 सौ रुपए के ही बरतनों की सप्लाई की गई जबकि 1211 स्कूल के लिए एक करोड 78 रुपए में प्रती स्कूल को करीब 14 रुपए के बरतन दिये जाने थे मामले की परताल की गई तो छुरिया विकासखण में स्कूलों के केवल कुकर का ही वित्रन किया गया बाकी के बरतन स्कूल में डंब कर रखे गए मामला सामने आने के बाद आन फारण में सप्लाई के छह महीने बाद बरतन बाटे गए ब्लॉक्स रिख्षा अदिकारी रहा तहना था कि बरतनों को बाटने के लिए जिलस रिख्षा अदिकारी द्वारा मना किया गया था पूरे मामले में करीद सवा करोड रुपए का घोटाला देखने को मिल रहा है मामले में जिला सिक्षा अधिकारी अब लीपा पोती करते में जरा रहे हैं जिला सिक्षा अधिकारी आबंटन कम बता रहे हैं जब कि D.E.O. द्वारा आदेश जारी किया गया है उसमें कीचन डिवाइस रिप्लेशमेंट का उले किया गया है विकास खरण सिक्षा अधिकारी की तीम के दोरा इसकी जाँच कराई गया है उसके जो माब रंड हैं माब रंड के अधार पे जो है कुकार सहीं पाई गया है और जो अधन असमान थे खोडाई भगोना और जग जो है इसमें जो क्रॉयादेस जारी किया गए था उसक्रायादेस के वजन के दार पर जो कुछ कम मात्रा पाई गए थी और शों समची फर्मका काठ के सासन के खाते में जमा कर दिया गया है संगीत की स्वर लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने ता चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ ता जोपड़ी से महलों ता थेलों से मेलों ता पकडंडियों से सड़कों ता गाउं से शेहरों ता व्यापार से उद्योगों ता राज़्डीती से उटमीती ता तखल न्यूज, आप क्या थे? आप देख रहे हैं तखल न्यूज